Hello and welcome friends, Excel के अंदर एक ऐसा वे आपको बताने जा रहा हूँ, जो आपका काम काफी आसान कर सकता है, आइए देखते हैं क्या है, यहाँ पर यह Microsoft Excel ओपन है, यह देख सकते हैं, यह हमारा Excel का एक डेटा हमारे पास मौझूद है, यह डेटा है हमारा, Excel पर यह डेटा हमारे पास नहीं चाहिए, ठीक है, यह परसेंटेज वाला कॉलम थोड़ा सा छेपता हो, नजर आए, इसे सई कर लेते हैं, तो रोल नम्बर वाले कॉलम को हम डेलीट कर देंगे, तो यहाँ से जाएंगे, रैट क्लिक करेंगे, कॉलम हेडिंग कर और डेलीट ऑप्शन के क्लिक कर दे तो हमारा पुरा डेलीट हो जाएगा यह, तो यह डेलीट हो गया, देख सकते हैं ना, अब हमको जितने यह कॉलम्स हैं और जितने रोज हैं, यहाँ से काउंट करना है, चुकि है यह एडिंग तो अलड़ी ले चुक है, तो यह 11 है साइद और यह कॉलम 13 है, तो मैं 11 रोज और 13 कॉलम्स सेलेक कर लूगा, ठीक है, कैसे करूँगा, यह दिखे, यह 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, यानि 11 रोज चाहिए और 13 कॉलम्स, ठीक है, तो यह जो है हमारा 11 रो है, हम इसे एक डिफरेंट कलर से हलाइट भी कर लेते हैं, ताकि यह इदर नहीं होगा, ठीक है, तो यह हो गया, तो यह 11 रोज और 13 कॉलम्स, यह हमने सेलेक कर लिया, और सेलेक करने के बाद क्या करना है, जैसे ही सेलेक करेंगे न, सेलेक करने के बाद यहाँ पर equal to लगा रहा है, ठीक है, एक बार फिर से में दिखाता हूँ, इस तरीके से आप सले इस तरीके से, और bracket को close करके control, shift और enter करना है, enter बिल्कुल नहीं करना है, control, shift, enter ही करना है, तो देख सकते हैं, यह data पूरा short हो गया है, और उपर RAM था, लेकिन अभी यह आमित यहाँ पर आने लगा है, तो यह है आपका short करने का तरीका, और यहाँ पर आपको control, shift और enter ही करना है, आपको control, shift और enter ही करना है, यह याद रखिएगा, ठीक है, मैं इस data को delete कर देता हूँ, और एक बर फ्रेंट से आपको दिखा देता हूँ, देखिए, यहाँ पर क्या करना है, यह देखिए, मैंने highlight भी कर रखा है, ताकि यहाँ तक हम select करेंगे, तो यह देखिए, यह select क इसको select कर लिजेगा, इस तरीके से, और select करके, बस bracket को close कीजिए, बस यही गलती मत कीजिएगा, कि enter कर दीजिएगा, सीधा, enter बच्चे कर देखिए, तो यहाँ control, shift और enter करिएगा, और यह आपका short होके आ जाएगा, देखिए, शॉट होके आगया, देख रहे हैं, अब दे start कर दिया मैंने, लेकिन roll number उल्टा शीदा है, ठीक है, देख रहे हैं, आरेंज वे मैंने यह, यहाँ पर अब वापिस लगा दीजेगा, इसको इस तरीके से select कीजिएगा, पूरा data वहाँ तक select कीजिएगा, जहां तक आपको short करना है, तो यहाँ आप लगाईगा, यहाँ इस bracket को close कीजिएगा, और enter मत कर दिजिएगा, control, shift और enter करिएगा, तो देखें, यह short करके दे रहा है, उपर राम थाव, यहाँ पर जावेड, सुमीद, तो यह short करके हमें दे रहा है, यह ध्यान दिजिएगा, यह क्या कर रहा है, short करके हमें दे रहा है, और roll number wise short कर रहा है, यह ध्यान दिजिएगा, कि राम है, तो यह है, यहाँ पर roll number one आ रहा है, फिर two आ रहा है, three आ रहा है, four आ रहा है, ऐसे करके आ रहा है, और यहाँ पर five six था, तो यह जो left side में होगा ना, उसी के बेस पर यह short करेगा, समझवारी बात?